हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आई होप आप अच्छे से होंगे। मेरे बच्चे, फाइनल एग्जाम की प्रिपरेशन हम कर रहे हैं, तो अभी हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, that is Real Number। मेरे बच्चे, Real Number की जो वेटेज रहेगी फाइनल एग्जाम में, that is six marks. Already मैं सब वेटेज वगैरह आपको बता चुका हूँ। Real Number के आ, मेरे यहाँ पे ज़्यादा लेक्चर्स नहीं बनेंगे, सिर्फ दो ही लेक्चर्स बनेंगे। आज के लेक्चर में मैं Real Number के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं इस चैप्टर में, मतलब जो कॉन्सेप्ट आप सीखते हो, आज के लेक्चर में मैं आपको वो बता दूंगा, ठीक है। सेकेंड लेक्चर जो बनेगा that is very important, जिसमें बच्चों को थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। वो क्या सर जी, Real Number की जब हमें वर्ड प्रॉब्लम आती है ना, स्टेटमेंट सम, तो हमें ये समझ में नहीं आता कि उस हम वर्ड प्रॉब्लम में एचसीएफ फाइंड करना है या एलसीएम फाइंड करना है। तो नेक्स्ट जो लेक्चर होगा, सेकंड लेक्चर Real Number का, वो उसी पे होगा। तो आज के लेक्चर में हम बेसिक कॉन्सेप्ट को सीखेंगे, ठीक है। एचसीएफ एलसीएम कैसे निकालते हैं, प्लस इरेशनलिटी कैसे प्रूव करनी है, like root three is irrational, ये क्वेश्चंस कैसे करने हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपके सिलेबस में ओल्ड जो NCERT थी उसमें यूक्लिड्स डिवीजन लेमा भी था, वो एकदम डिलीट हो गया। अभी आपने सेशन 2023-24 के लिए उसको प्रिपेयर नहीं करना है, Euclid division lemma, right. Second, terminating non terminating का कॉन्सेप्ट था, वो भी डिलीट हो गया। तो मेनली यहां पर आपके पास दो ही कॉन्सेप्ट चल रहे हैं। <clears throat> Number one, HCF and LCM by prime factorization. HCF LCM निकालना आएगा, प्राइम फैक्टराइजेशन से आप उसको निकाल सकते हो। आप इक्वल डिवीजन लेमा भी अप्लाई करते हो एचसीएफ निकालने के लिए, वो डिलीट हो गया, उससे आपको क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, तो उन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने की कोई जरूरत नहीं है। सेकंड, इरेशनलिटी प्रूव करनी है इस टाइप के क्वेश्चन। बस यही दो कॉन्सेप्ट आपके सिलेबस में है और इस चैप्टर में से मैक्सिमम चांस रहता है वर्ड प्रॉब्लम आने का, ठीक है। वर्ड प्रॉब्लम स्टेटमेंट सम, जो नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको डिटेल में बता दूंगा कि किसी भी तरह की कोई भी वर्ड प्रॉब्लम हो, वहां मिनिमम लिखा है, मैक्सिमम लिखा है। बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, सर कब हमें एचसीएफ निकालना है, कब एलसीएम निकालना है, वो सारी चीजें नेक्स्ट लेक्चर में मैं यहाँ पे कवर करूंगा, ठीक है। तो वेटेज इसकी सिक्स मार्क्स की है। Coordinate Geometry जो इससे पहले वाला चैप्टर था वो मैंने एकदम आपको डिटेल में बता दिया कि कितना कंटेंट आपको प्रिपेयर करना है, कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सब डिस्कस हो चुका है। वो भी हमारा सिक्स मार्क्स का था। तो दो चैप्टर ही हो गए हमारे ट्वेल्व मार्क्स के। इससे पहले जो मैं आपको पढ़ा चुका हूं Probability एंड स्टैट, वो इलेवन मार्क्स के थे। Surface area volume area related to circle, वो आपके टेन मार्क्स के थे। तो ट्वेंटी वन ये हो गए, ट्वेल्व ये हो गए, टोटल बन गए हमारे थर्टी थ्री मार्क्स। तो सिक्स चैप्टर्स अगर आप परफेक्ट कर लेते हैं, जो सबसे इजी चैप्टर माने जाते हैं, तो मान लो कि आपका थर्टी थ्री मार्क्स एटी में से सिक्योर है, हंड्रेड वन परसेंट। बट कंटेंट उतना ही करना जो मैं आपको बता रहा हूं। लास्ट स्टेज पे सिर्फ दो बुक्स पे प्रेफरेंस देनी है आपने। नंबर वन आपकी NCERT, उसको तो आप भैया याद कर लो उसके सभी क्वेश्चंस। नंबर टू NCERT एग्जाम्पलर, और चैप्टर वाइज NCERT एग्जाम्पलर मैं अपने telegram channel पे अपलोड कर रहा हूँ चैप्टर वाइज। और आपके लिए मैं क्या कर रहा हूं कि जो डिलीट हो गया है मैं उसको क्रॉस कर देता हूं NCERT एग्जाम्पलर में, क्रॉस करके मैं आपको, अ, सेंड कर रहा हूं अपने telegram channel पे, वहां से आप देख सकते हो। Coordinate Geometry आप देखना, क्रॉस कर रखे जो क्वेश्चंस आपको नहीं करने, जो सिलेबस में नहीं है, बाकी सब करना है, जो टिक जो क्रॉस नहीं है वो सब करना है, ठीक है। तो Real Number की आज हम बात करेंगे, बिल्कुल बेसिक्स कॉन्सेप्ट जो उसका एचसीएफ एलसीएम है वहां से हम इसकी शुरुआत करेंगे। ये कुछ क्वेश्चंस हैं Coordinate Geometry के जो लास्ट टाइम डिस्कस किए थे। देखो मेरे बच्चे, लेट अस सपोज आपके पास कोई नंबर है ए और आपने इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन कर दी। अब प्राइम फैक्टराइजेशन कैसे करनी है, I think यार सभी बच्चों को वो पता है, आप 10th Class में that you can do. Let us suppose मेरे पास कोई नंबर है 15, इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन नॉर्मली बच्चे कैसे करते हैं, ऐसे फैक्टर्स बनाते हैं। जैसे 15 है तो ये 3 से हो रहा है, यहाँ पे 5 लिखा, ये 5 है, फिर ऐसे बन जाएगा। तो 3 और 5 जो है 15 के फैक्टर्स हो गए ऐसे। तो इस तरह से आप प्राइम फैक्टराइजेशन किसी की, किसी भी नंबर की कर सकते हो, ठीक है। तो जो भी क्वेश्चन आएगा बड़ा हैवी क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं होता, नॉर्मल एक नंबर होता है जिसके आराम से आप प्राइम फैक्टर बना लोगे, ठीक। तो अभी मैं यहाँ पे कॉन्सेप्ट आपको सिखा रहा हूं एचसीएफ एंड एलसीएम, बिल्कुल बिना टाइम वेस्ट किए डायरेक्टली आप कैसे ढूंढ सकते हो। सबसे पहले देखो एक नंबर है मेरे पास ए, इसके मैंने प्राइम फैक्टराइजेशन कर दी। मानो एक इसमें प्राइम फैक्टर एक्स आया, एक वाई आया और एक जेड आया, तीन इसके प्राइम फैक्टर्स बने और इनकी कुछ पावर्स आ गई। इसकी पावर 2 रख लेते हैं, इसकी पावर 3 रख लेते हैं, इसकी पावर 4 रख लेते हैं। अब अकेला तो होगा नहीं नंबर, एक दूसरा नंबर भी होगा, let second number is B, और इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन भी आपने की और इसमें ये वाले तीन प्राइम तो आए ही, एक प्राइम और आ गया, लेट इट इज डब्ल्यू। यहां पर मैं इन जनरल ले रहा हूं, वहां पर आपके नंबर्स होंगे। तो X Y Z W are 4 prime factors of this number B, और इनकी भी कुछ पावर्स रख लेते हैं। एक्स की पावर 1 ही रहने देते हैं, वाई की पावर 2 कर लेते हैं, जेड की पावर भी 2 कर लेते हैं, डब्ल्यू की पावर भी 1 रख लेते हैं, या लेट अस सपोज 3 रख लेते हैं। अब आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि यार इसका एचसीएफ निकालो। एचसीएफ की full form highest common factor. देखो इसमें एक वर्ड आ रहा है कॉमन, तो जब भी आप एचसीएफ निकाल रहे हैं, एचसीएफ निकाल रहे हैं, हमेशा याद रखें दो नंबर हो या तीन नंबर हो जिनकी आपने प्राइम फैक्टराइजेशन की, उसमें जो कॉमन प्राइम नंबर होते हैं उनको लिखना होता है। सबसे पहले तो ये रूल है, कॉमन प्राइम नंबर ही याद रखो, कॉमन प्राइम नंबर लिखने मतलब जो इसमें भी दिख रहा हो और जो इसमें भी दिख रहा हो। जैसे अगर मैं डब्ल्यू की बात करूं, ये मुझे बी में तो दिख रहा है डब्ल्यू, लेकिन ए में नहीं है, इसलिए आप डब्ल्यू को कभी भी नहीं लिखेंगे जब आप एचसीएफ निकाल रहे हो।
एलसीएम में सबको लिखना होता है। एचसीएफ में सिर्फ कॉमन प्राइम लिखो पहले, कॉमन प्राइम। तो कॉमन प्राइम जो मेरे को दिख रहे हैं, एक एक्स है, एक वाई है और एक जेड है, लिख दिए। अब इनके ऊपर पावर्स डालनी होती हैं, कितनी मेरे बच्चे, एक्स वाई जेड जो आपने लिखे, अब दोनों नंबर्स में आप देखो इनकी जो लोएस्ट पावर होती है, छोटी पावर, वो डाल देनी इनके ऊपर। जैसे आप इसमें एक्स देखो, एक्स की पावर टू है, इसमें एक्स देखो बी में, इसमें पावर वन है, तो छोटी पावर कौन सी, वन, तो एक्स की पावर यहां पे वन आएगी, जो कि लिखने की जरूरत नहीं है, दैट यू नो। ऐसे वाई को देखो, वाई देखा, यहां वाई की पावर टू है, यहां वाई की पावर थ्री है, छोटी पावर कौन सी है, टू, टू को लिखना है, छोटी पावर। क्या शॉर्ट ट्रिक बना, write all common primes and put their smallest power, that's all. अब यहां पे z को देखो, यहां z की पावर फोर है, यहां z की पावर टू है, तो छोटी पावर आएगी, that's all, this is your HCF। आगे इसको मल्टीप्लाई वगैरह हम कर सकते हैं, जब नंबर्स दिख रहे होंगे वो आपको नंबर मल्टीप्लाई करने ही है सारे नंबर्स, ठीक है। I hope it is clear. ऐसे निकालना है HCF, common prime with lowest power, याद करो इसको, common prime with lowest power, common prime with lowest power. अब बात करते हैं एलसीएम की। मेरे बच्चे एलसीएम इसका पूरा रिवर्स, उल्टा टाइप, क्या, write all the primes, write all the primes. दोनों में जो है एक्स वाई जेड तो दोनों में थे, वो लिखने ही है, जो डब्ल्यू था वो भी लिखना, अब लिख दिए, पुट ग्रेटेस्ट पावर। तो क्या है LCM, write all the primes, write all the primes and put greatest power, greatest power, बड़ी पावर डाल दो। तो x की बड़ी पावर टू, y की बड़ी पावर यहां पे थ्री, z की बड़ी पावर यहां पे फोर, w की पावर थ्री। तो दिस इज योर एलसीएम। तो ये है पहले तो बेसिक कॉन्सेप्ट कि एचसीएफ एलसीएम कैसे निकाला जाता है। Is it clear? अब यहां पर हम नंबर्स लेके समझने की कोशिश करते हैं। My dear students, let us suppose बिल्कुल छोटा सा नंबर लेते हैं फोर्टी टू, इसके प्राइम फैक्टर बना दो, डायरेक्ट बना सकते हो आप, जैसे सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू होता है, सिक्स को फिर ब्रेक कर दो तो टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, तो तीन इसमें प्राइम नंबर आ गए। एक नंबर और ले लेते हैं, लेट अस सपोज मैं यहाँ पे रख लेता हूँ, अ, थर्टी फोर, थर्टी फोर होता है two into seventeen, thirty four, seventeen prime आगे ब्रेक हो नहीं सकता ये, तो सारे प्राइम हमने बना दिए। अब इन दोनों का मैं एचसीएफ लेता हूं, लिया, क्या आएगा, क्या सिखाया? Write all the common prime, common common prime. तो देखो भाई मेरे को तो टू ही दिख रहा है बस, जो दोनों में वो टू ही दिख रहा है, विद लोएस्ट पावर इसकी वन है, तो यही आंसर है। तो this is the highest common factor between these two numbers 42 and 34। अब बात करते हैं एलसीएम की। एलसीएम में राइट ऑल द प्राइम्स, तो भाई टू भी लिखना है, थ्री भी लिखना है, सेवन भी लिखना है और सेवनटीन जो है उसको भी लिखना है। फिर भाई इनको मल्टीप्लाई कर देना, that you can do, this is your LCM. ऐसे चाहे दो नंबर हो, तीन नंबर हो, चार नंबर्स हो, प्राइम फैक्टरेशन से एचसीएफ एलसीएम आपने बिल्कुल ऐसे निकालना है। क्लियर है? तो अगर आपको ये समझ में आ गया है तो मेरे बच्चे NCERT में जो इसकी एक्सरसाइज है जिसमें प्राइम फैक्टरेशन वगैरह बताया गया है उसको आप जरूर प्रैक्टिस करें, एग्जाम्पल जो भी दे रखी, ठीक। चलिए फिर इसमें एक रूल है, एक नोट है कि HCF, HCF of two numbers and LCM of those two numbers, अगर आप उनको मल्टीप्लाई करते हैं एचसीएफ और एलसीएम को, that is always equal to the product of two numbers. और ये सिर्फ दो नंबर्स के लिए ही वैलिड है, ये फॉर्मूला जो मैं रूल लिख रहा हूं, only for two numbers, only for two numbers. अगर थ्री नंबर्स है तो उसका ये रूल नहीं होता कि तीनों का एचसीएफ एलसीएम आप मल्टीप्लाई कर रहे हो is equal to the product of three numbers, ऐसा नहीं होता। उसके लिए अलग रूल है जो आपके NCERT के इस चैप्टर की समरी में दे रखा है। वैसे वो उस पर क्वेश्चन आपको नहीं पूछा जाएगा, दो नंबर तक आप सीमित रखें इस फॉर्मूले से रिलेटेड, ठीक है। जो फॉर्मूले की एप्लीकेशन आएगी तो दो नंबर के लिए ही पूछी जाएगी। इसमें क्या होता है, जैसे एचसीएफ एलसीएम हो सकता है ये दोनों गिवन हो और ए और बी में कोई एक गिवन होगा तो दूसरा नंबर आपको फाइंड करना होता है। यानी इसमें चार क्वांटिटी है, एक एचसीएफ है, एक एलसीएम है, एक ये नंबर है और एक ये नंबर है। चार क्वांटिटीज हैं इसमें, चार में से तीन आपको गिवन होंगी और फोर्थ वाली आपको फाइंड करनी होगी, दैट्स ऑल। अब कुछ भी मिस हो जाए, कुछ भी आ जाए, मानो एचसीएफ यहाँ पे टू है और एलसीएम किसी का सेवन है और एक नंबर मानो थ्री है तो दूसरा ढूंढना है बी, तो इस थ्री को उठा के इधर ले जाओ, डिवाइड कर दो, कैंसिल वैंसिल करो, जो आएगा दैट इज योर आंसर, ठीक है। ये जस्ट समझाने के लिए बता रहा हूं, क्लियर है। तो ये रूल को, ये फॉर्मूले को नहीं भूलना, इस पे क्वेश्चन आने के चांस बहुत ज्यादा है, ठीक। और एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इस चैप्टर का हर एक क्वेश्चन डिटेल में समझना है एक्सरसाइज वाइज, तो भाई ये चैप्टर ऑलरेडी मैंने पढ़ाया हुआ है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा प्लेलिस्ट का, बस आप क्लिक करें और एक्सरसाइज वाइज आपको मिल जाएगी। वो मैंने ओल्ड NCERT के अकॉर्डिंग पढ़ाया, बट आपने सिलेबस में जो है वो मैंने आपको बता दिया, वही देखना है। इक्वल डिवीजन लेमा आपको नहीं देखना है और टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग वाला जो टॉपिक है उसको नहीं देखना। आपने सिर्फ ये एचसीएफ एलसीएम के क्वेश्चंस करने हैं और इरेशनलिटी प्रूव करनी है, उसको देखना है, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे आपका फेवरेट क्वेश्चन जिसके आने के चांसेस बहुत ज्यादा है, थ्री मार्क्स में ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। तो क्वेश्चन आपका क्या है, like prove that root five is irrational. ठीक है, ये क्वेश्चन वैसे तो इरेशनल है, बस इसको प्रूव करना है। By the method of contradiction हम इसको प्रूव करते हैं। बहुत से कोई बच्चों को ये क्वेश्चन याद होता है। एक क्वेश्चन ये हो गया, एक इस पे ये आएगा root two plus root three, इसको इरेशनल प्रूव करो, या फिर टू प्लस रूट सेवन इसको इरेशनल करो। बस ये तीन क्वेश्चन आप अच्छे से कर लेना। अगर आप रूट फाइव वाला कर लेते हैं तो ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, ये बड़े आराम से हो जाते हैं। ठीक है, चलिए पहले इसकी शुरुआत करते हैं। मेरे बच्चे पहला स्टेप कह रहा है root five is irrational prove करो। तो पहला step, if possible let us suppose root five is what, rational. Root five is rational. अगर पॉसिबल है तो मान लेते हैं, मान लेते हैं ये रैशनल है, तो इसलिए हम इसको लेट कर लेंगे, क्योंकि रैशनल है तो we can write it in the form of P by Q. तो रूट फाइव को हमने लिख लिया in the form of P by Q. बस यहां पर पी और क्यू बड़े ज्यादा इंपॉर्टेंट है और पी और क्यू पे ही सारा क्वेश्चन चल रहा है। यहां पर आपको बताना है where P and Q are coprimes. बच्चे को प्राइम्स होते हैं जिनमें कोई भी फैक्टर कॉमन नहीं होता सिवाय वन के, लाइक टू थ्री, ये दोनों आपस में को प्राइम नंबर्स हैं, टू थ्री, इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है सिवाय वन के। तो पी और क्यू इस तरह के दो इंटीजर हैं, दोनों प्राइम है और इनमें कॉमन सिर्फ वन है और कोई फैक्टर इनमें कॉमन आपस में नहीं है। तो इसको करते वक्त कंट्राडिक्शन आ जाएगी, पी और क्यू में कुछ कॉमन आ जाएगा, तो वो कंट्राडिक्शन हो जाएगी, हमारी स्टेटमेंट गलत हो जाएगी जो हमने लेट की है, तो इसलिए ये रैशनल नहीं इरेशनल होगा। बस उसी को हम यहाँ पे प्रूव करने वाले। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप हो गया, ये लिखना सब। If possible let us suppose root five is rational. अगर ये रैशनल है तो हम इसको पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, जो कि हमने लिख लिया, और पी और क्यू हमने जो यहाँ पे रखे हैं that is coprimes, that is very important जो हमने लिखा को प्राइम के बारे में। चलिए अब आगे कैलकुलेशन पार्ट, आगे क्या करना है बच्चे, ये पी यहाँ पे आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, पी और क्यू रूट फाइव की तरफ एक क्यू ले गया तो यहाँ पे आ गया रूट फाइव क्यू। इसके बाद इसको स्क्वेयरिंग कर दें, ये रूट खत्म करना है इसका आपको, it is five Q square. जब आप यहां पे पहुंचेंगे स्क्वेयरिंग के बाद P square is equal to five Q square, तो यहां पे मेरे बच्चे क्लास एट्थ या सेवन्थ का एक कॉन्सेप्ट है छोटा सा, टेंथ में जिसको इक्वल डिवीजन लेमा बोलते थे, बट आप वो माइंड में मत रखो, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है डिविडेंड।
जो आपका डिविडेंड होता है उसको आप कैसे लिखते हो? ऐसे लिखते हो ना, डिवाइजर क्वोशेंट प्लस रिमाइंडर। तो ये वाली फॉर्म यहां पर बनी हुई है। अगर मैं यहां पे लिखता हूं प्लस जीरो तो आपको दिखेगा पी स्क्वायर आपका डिविडेंड दिख रहा है, फाइव लेटर सपोज डिवाइजर दिख रहा है, क्यू स्क्वायर आपका क्वोशेंट दिख रहा है और जीरो आपका रिमाइंडर दिख रहा है। तो जीरो रिमाइंडर है तो इसका क्या मतलब है कि फाइव पूरा पूरा डिवाइड कर रहा है पी स्क्वायर को। तो इसी को बेसिकली इक्वल डिवीजन लेमा बोलते हैं। बट अभी आपको वो नहीं सोचना, आपको ये रूल दिमाग में रखना है जो एट्थ सेवंथ में कभी आपने पढ़ा। जैसे आपने स्केयरिंग किया तो इसके तुरंत बाद आप लिखेंगे देयरफॉर फाइव डिवाइड्स पी स्क्वायर। जो फाइव है वो पी स्क्वायर को डिवाइड कर। इसके बाद एक लाइन और आएगी, five also divides P, five also divides P. आधा क्वेश्चन हो गया जब आप यहां तक लिख देते हो, फाइव आल्सो डिवाइड्स पी। तो एक थ्योरम है कि कोई प्राइम नंबर अगर किसी के स्क्वायर को डिवाइड करता है, लाइक फाइव जो है वो डिवाइड कर रहा है फाइव स्क्वायर को, यानी ट्वेंटी फाइव को डिवाइड कर रहा है, किसी परफेक्ट नंबर को वो डिवाइड कर रहा है, तो जब आप इसका स्क्वायर रूट निकाल लेंगे तो ये नंबर उसको भी डिवाइड करेगा, यानी फाइव आल्सो डिवाइड्स फाइव। ये स्क्वायर है, विद स्क्वायर भी वो डिवाइड करता है, अगर स्क्वायर नहीं है तब भी वो उसको डिवाइड करेगा। दैट इज रूल, थ्योरम है जो आपको NCERT में मिल जाएगी। स्क्वेयरिंग किया, ये बना फाइव डिवाइड्स पी स्क्वायर, फिर आपने therefore five also divides P. Is it clear? Five also divides P. ये एक स्टेटमेंट को फिर से उतार दो, dividend is equal to divisor quotient plus remainder की फॉर्म में। देखो फाइव डिवाइड कर रहा है तो फाइव बन गया डिवाइजर, किसको डिवाइड कर रहा है? पी को, पी बन गया आपका डिविडेंड। तो यहां पे कुछ क्वोशेंट आएगा, अब क्वोशेंट क्यों मत लिख लेना क्योंकि ऑलरेडी वो लिखा हुआ है, एक नया क्वोशेंट दो और प्लस जीरो क्योंकि रिमाइंडर जीरो होगा क्योंकि फाइव पूरा पूरा उसको डिवाइड कर रहा है। तो फाइव आल्सो डिवाइड्स पी, तो इसका मतलब आप लिख सकते हो P is equal to five C. Five divide कर रहा है पी को, पी डिविडेंड है, फाइव डिवाइजर है, क्वोशेंट कुछ आएगा तो उसका नाम हमने सी रख लिया। क्लियर है? इसके बाद स्क्वेयरिंग बोथ साइड, जैसे आपने स्क्वेयरिंग किया P square is equal to twenty five C square हो गया। अब ये वाला रिलेशन मानो इसका नंबरिंग मैं थर्ड देता हूं, इसकी नंबरिंग टू और यहां पे जो पी स्क्वायर बना हुआ था इसकी नंबरिंग वन। अब वन को देखो यहां पे पी स्क्वायर का वैल्यू है, थर्ड को देखो यहां पी स्क्वायर का वैल्यू, इसको कंपेयर कर लेंगे फ्रॉम वन एंड थर्ड। तो आपने क्या देखा, पी स्क्वायर के इक्वल है दोनों। तो जो फाइव क्यू स्क्वायर है वो किसके इक्वल आ जाएगा, 25 सी स्क्वायर से। फर्स्ट एंड थर्ड में पी स्क्वायर को एलिमिनेट कर दिया हमने। अब 5 25 को कैंसिल कर रहा है तो इसलिए क्यू स्क्वायर आ गया 5 सी स्क्वायर। अब देखो फिर से Q square is equal to five C square, तो ये क्या बोल रही है स्टेटमेंट, अगर मैं यहाँ जीरो लिखूं तो आपको समझ में आ जाएगा, सर 5 डिवाइड कर रहा है क्यू स्क्वायर को, <clears throat> क्वेश्चन दे रहा है क्यू स्क्वायर, रिमाइंडर दे रहा है जीरो, तो इसको थोड़ा इंग्लिश में लिखना है। देयरफॉर 5 डिवाइड्स, कोई भी रीजन नहीं देना, आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, कोई मार्क्स नहीं करते इसके। देयरफॉर 5 डिवाइड्स क्यू स्क्वायर, तो अगर 5 क्यू स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो 5 <laughs> क्यू को भी डिवाइड करेगा। देयरफॉर 5 आल्सो डिवाइड्स क्यू, इसको रखेंगे नंबर फोर्थ। भाई जी यहां पे क्वेश्चन हमारा अब समझ में आ गया, ये क्या मसला है यहां पे। देखो यहां पे क्या लिखा आपने, 5 आल्सो डिवाइड्स पी, यानी जो 5 है वो पी को डिवाइड कर रहा है, और यहां पर आपने क्या लिखा, 5 जो है वो क्यू को डिवाइड कर रहा है, जबकि हमने स्टार्टिंग में बोला था कि 5 जो पी और क्यू है उनमें कुछ कॉमन ही नहीं है, वो सिवाय 1 के किसी और से डिवाइड ही नहीं हो रहे। यहां तो 5 फैक्टर एज ए कॉमन आ रहा है दोनों में, यहां से कंट्राडिक्शन हमारी हो चुकी है। तो आप लिखेंगे therefore from second and fourth we got, we get P and Q are not coprimes. Therefore our supposition जो हमने माना था, सपोज किया था, इज रॉन्ग। हमारी सपोजिशन गलत साबित हो गई, ये तो कोप्राइम ही नहीं बने। इसका मतलब √5 इज नॉट रैशनल, ये रैशनल नहीं है। तो भाई अगर रैशनल नहीं है तो फिर कौन सी कैटेगरी Real Number की, इरेशनल। तो therefore √5 is irrational, hence proved. जितना मैंने कराया है इतना ही लिखना है, इससे ज्यादा नहीं लिखना है। This is the best explanation, okay, that's all. तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको 3 मार्क्स में एग्जाम में आ सकता है। अब जो बाकी वाले क्वेश्चंस रहते हैं कैसे, root two plus root three, two plus root five, इस टाइप के question, five plus two root eleven, इन क्वेश्चंस को जरूर कर लेना, ठीक है, आपके हवाले। बाकी मैंने कर रखे हैं, प्लेलिस्ट दे रहा हूं डिस्क्रिप्शन पे, क्लिक करेंगे सारे लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे। जिस क्वेश्चन को भी आपने समझना है उसके अकॉर्डिंग टॉपिक का नाम मैंने वहां लिखा होगा, इरेशनलिटी या कोई भी आप प्राइम फैक्टराइजेशन का क्वेश्चन करना चाहते हैं सब मिल जाएगा। इस टाइप के क्वेश्चंस भी करने हैं, 6 raise to power n can end with 0 और नॉट, ये पक्का करने हैं, ठीक है। और जो आपको रूल बताया इस रूल पे जितने क्वेश्चंस आपको मिले कम है करते जाओ, ये रूल बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर है?
तो आज के लेक्चर में बच्चे इतना ही। बेसिक क्वेश्चन जो Real Number के मैंने आपको समझा दिए। कल का जो नेक्स्ट लेक्चर हमारा होगा दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, उसमें कुछ मैं वर्ड प्रॉब्लम डिस्कस करूंगा और इतनी इंपॉर्टेंट होएंगी आपको पूरी समझ में आ जाएगी कि यार कौन सी वर्ड प्रॉब्लम में क्या फाइंड करना होता है। ठीक है, तो आज के लेक्चर में इतना बचे। Thank you, bye bye and take care.